आप देख रहे हैं news broadcast.
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का newsbroadcast में। अमेरिका के फिलाडेल्फिया शहर के एक अपार्टमेंट में बुधवार सुबह भीषण आग लग गई। आग लगने की घटना में सात बच्चों सहित तेरह लोगों की मौत हो गई है। तो वहीं दमकल विभाग के अधिकारियों ने आग लगने का कारण स्मोक डिटेक्टर्स खराब होना बताया। उन्होंने बताया कि बिल्डिंग में आग लगने की स्थिति में खतरे की चेतावनी देने वाले चार उपकरण लगे थे, लेकिन कोई भी चालू हालत में नहीं था। देखिए हमारी एक खास रिपोर्ट में आखिर अमेरिका जैसे देश में कैसी इतनी बड़ी लापरवाही हुई है।
अमेरिका के पूर्वी शहर philadelphia में उस वक्त हड़कंप मच गया जब अचानक बिल्डिंग में भयंकर आग लग गई और देखते ही देखते आग ने ऐसा भयानक रूप धारण कर लिया कि सात बच्चों समेत तेरह लोगों की जिंदगी निगल गई। तो वहीं कई घायलों को अस्पताल में पहुंचाया गया है। जानकारों की माने तो स्थानीय समय अनुसार बुधवार सुबह छह बजकर चालीस मिनट पर बिल्डिंग में आग लगी। philadelphia के उप अग्निशमन आयुक्त क्रेग मर्फी ने कहा कि आग लगने की यह घटना बहुत भयानक थी। उन्होंने कहा, मुझे अब लगभग 35 साल हो गए हैं और यह शायद अब तक की सबसे भीषण आग में से एक है। क्रेग मर्फी के अनुसार आठ लोग दो एग्जिट गेट से इमारत से भागने में सफल रहे। क्रेग की माने तो हादसे में मरने वालों की संख्या बढ़ सकती है। अमेरिकी शहर philadelphia में आग के इस तांडव से हर कोई सहमा है, जहां अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन की पत्नी प्रथम महिला जिल बाइडेन ने घटना पर दुख जताया है। उन्होंने अपने ट्विटर संदेश में आग लगने की घटना को दुखद बताते हुए कहा कि उनका दिल पीड़ितों और उनके परिजनों के साथ है। वहीं आग बुझने के बाद भी कई फायर ट्रक खड़े दिखाई दिए, जिनके फायर कर्मी जली हुई बिल्डिंग में बचने वालों की तलाश कर रहे हैं। बता दें कि यह building Philadelphia public housing authority की है। हादसे के बाद अब सवाल यह उठता है कि आखिर इतनी बड़ी लापरवाही कैसे हुई। दमकल विभाग के अधिकारियों की माने तो बिल्डिंग में आग का ऐसा रूप धारण करना स्मोक डिटेक्टर खराब होना था। उन्होंने बताया कि बिल्डिंग में आग लगने की स्थिति में खतरे की चेतावनी देने वाले चार उपकरण लगे थे, लेकिन कोई भी चालू हालत में नहीं था। फिलहाल घटनास्थल पर रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है और मामले की गहनता से जांच की जा रही है। अब देखना होगा कब तक आग के असल कारण स्पष्ट हो पाते हैं।
तक लिए बस इतना ही। देश दुनिया से जुड़े तमाम अपडेट जानने के लिए हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें।